हम निवेदन करेंगे सुश्री प्राची देवी जालौन से आठ मिनट।
स्वस्ति श्री गणेशाय नमः। श्री सरस्वती नमः। श्री सीतारामचंद्राभ्यां नमः। श्री हनुमते नमः। श्री सीताराम जी भगवान की जय। श्री हनुमान जी महाराज की जय। श्री काशी विश्वनाथ भगवान की जय हो। लोकाभिरामं रणरङ्गधीरं राजीवनेत्रं रघुवंशनाथं कारुण्यरूपं करुणाकरन्तं श्रीरामचन्द्रं शरणं प्रपद्ये। श्रीरामचन्द्रं शरणं प्रपद्ये। श्री तुलसीदास जी के पद कमल बारंबार मनाऊं, गुण गाऊं श्री राम के, श्री हनुमत हो सहाय। आज के इस कार्यक्रम की आन बान शान पूज्य बापू के चरणों में मेरा कोटि कहा प्रणाम। पूज्य सदगुरुदेव भगवान के चरणों में मेरा कोटि प्रणाम। मंचस्थ विराजमान सभी संत वृंद के चरणों में मेरा कोटिशः प्रणाम। श्री हनुमान चालीसा में श्री हनुमान जी महाराज के स्वयं का वर्णन है। और आज का दिन देखें तो बड़ा ही अच्छा संयोग है कि आज मंगलवार का दिन है और आप हम सभी श्री हनुमान जी महाराज की कथा का गायन श्रवण लाभ प्राप्त कर रहे हैं। हनुमान जी महाराज के रूप में श्री सदगुरुदेव भगवान की बहुत बड़ी भूमिका है। जैसे सदगुरुदेव भगवान एक जीव आत्मा को परमात्मा से मिलाने का काम करते हैं, उसी प्रकार श्री हनुमान जी महाराज अपने इस पूरे कथा प्रांगण में जो उनका परम राम भक्त है उसको उनके राम से मिलाने का काम करते हैं।
और श्री राम जी की कथा सुनकर श्री हनुमान जी महाराज प्रसन्न होते हैं। श्री हनुमान जी महाराज की कथा सुनकर श्री राम जी प्रसन्न होते हैं। किसी ने, किसी व्यक्ति ने श्री हनुमान जी महाराज से पूछा कि आपने इतने बड़े समुद्र को कैसे लांघ लिया, आपने मुद्रिका को भी मुख में रख लिया। तो श्री हनुमान जी महाराज ने कहा कि कि हाँ, हमने मुद्रिका को मुख में रखा, हाँ, हमने इतने बड़े समुद्र को भी लांघा। तो यहाँ इस चौपाई का दर्शन है कि प्रभु मुद्रिका मेली मुख माही, जलधि लांघ गए अचरज नाही। प्रभु मुद्रिका मेली मुख माही, जलधि लांघ गए अचरज नाही। तो हनुमान जी महाराज ने उस व्यक्ति से कहा कि मैंने मुद्रिका को मुख में नहीं रखा है, मुद्रिका को मैंने नहीं रखा है, पर मुद्रिका में लिखा था राम नाम, मैंने उस राम नाम को अपने मुख में रखा, इसलिए मैंने इस समुद्र को लांघ लिया। और एक व्यक्ति ने श्री शिव जी से पूछा, श्री काशी विश्वनाथ जी से, भगवान जी, शंकर भगवान से पूछा कि आपने विष का प्याला कैसे पान कर लिया? तो श्री शंकर भगवान जी बोले कि मेरे अंदर श्री राम नाम है, मैं राम जी का भक्त हूँ, मेरे अंदर राम नाम है और मेरे कंठ में भी राम नाम है, इसलिए मैंने बाहर से विष का पान किया और अंदर से आया राम, इसलिए मेरे कंठ में विश्राम हो गया। श्री हनुमान जी महाराज ने भी अपने मुख में राम नाम को रखा, श्री शिव भगवान ने भी अपने मुख में श्री राम नाम को रखा। इसलिए आप सबसे भी प्रार्थना है कि आप अपने जीवन में श्री राम नाम को धारण करें। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम। जय सिया राम।
बहुत सुंदर।